इस वीडियो में हम एट्मोस्वेर की दो मुख्य लेयर्स के बारे में जानेंगे। ट्रोपोस्वेर जिसमें मौसम और खराब ओजोन शामिल है। स्ट्रेटोस्वेर जहां अच्छी ओजोन हमें खतरनाक अल्ट्रावालिट लाइट से बचाती है। हमारा एट्मोस्वेर कई गैसे से बना है। मुख्य रूप से नाइट्रूजन और ऑक्सीजन ये प्रित्वी की ग्रेविटी की वजह से हमारे आसपास बनी रहती हैं। क्योंकि हवा कमप्रेसिबल होती है, प्रित्वी से दूर जाने पर ये कम डैंस होती जाती है। चलिए, पहले 50 किलो मीटर पर नजर डालते हैं जो हमारे एट्मोस्वेर का 99 प्रितिशत हिस्सा है। विजिबल सनलाइट एट्मोस्वेर से गुजर कर जमीन को गर्म करती है, जिसे की जमीन के आसपास की हवा भी गर्म हो जाती है। अब उपर की ठंडी हवा, नीचे की गर्म हवा, जो की एक्सपेंशन की कारेंट कम डैंस होती है, को उपर पुश करते हुए नीचे की ओर बढ़ती है। वैदर सिस्टम होता है। ये कम हवा वाली एक लेयर होती है, जो उपर की ओर गर्म होती है, क्योंकि उपर की ओर इसे अल्ट्रा वालेट रेडिशन्स द्वारा गर्म किया जाता है, जो अच्छी ओजोन द्वारा एब्सॉर्ब की जाती है, और नीचे से ये ठंडी रहती ह जो इसे डाइनमिकली स्टेबल बनाता है, ये टर्बुलेंट ट्रोपोस्फियर से ठीक उल्टा है, यदि आप कभी एक जेट एरप्लेन में बैठे हैं, तो टेक ओफ के बाद टर्बुलेंट ट्रोपोस्फियर की वजह से आपको एक बंपी राइड मिली होगी, लेकिन जै वेल, ओजोन ओक्सिजन का एक एलोट्रोप है, इसके मॉलिक्यूल्स तीन ओक्सिजन एटम्स से बने होते हैं, जो कि आपस में वीकली बॉंडेड होते हैं, ये एक अंस्टेबल गैस है, जो कि धीरे-धीरे मॉलिकिलर ओक्सिजन में डिकम्पोस हो जाती है स्टेटोस्फियर में ओजोन लगातार अल्ट्रावॉयलेट लाइट्स द्वारा बनती और तूटती रहती है, जिसे ओजोन ओक्सिजन साइकल कहते हैं स्टेटोस्फियर में YUV को मॉलिकिलर ओक्सिजन द्वारा एब्सार्ब किया जाता है और उन्हें मॉलिकिलर ओक्सिजन के साथ जुड़कर ओजून बनाने का मॉका मिल जाता है यदि वे बहुत तेजी से मूव करते हैं, तो वे केवल बाउंस होकर निकल जाएंगे हवा के molecules के साथ वो जो energy share करते हैं वो अपर atmosphere को गर्म कर देती है oxygen atom अब ozone बनाने के लिए oxygen molecule के साथ जुड़ गया है ozone ultra wallet light को absorb करने में बहुत effective होती है जिससे कि वो वापस एक oxygen atom और एक oxygen molecule में विभाजित हो जाती है और अपर atmosphere को गर्म रखती है जैसे ही oxygen atom वापस से slowly move करना शुरू करता है फिर से ozone बन जाती है ozone पूरे stratosphere में फैली होई है जो यहां काले रंग में दिखाई गई है आपको क्या लगता है कि high up और low down ozone काफी कम क्यों है याद रखें कि ozone बनाने के लिए हमें ultra wallet light और oxygen की जरूरत होती है pause करें और सोचें वेल यहां बहुत कम oxygen है और यहां tropopause के पास जोकि lowest temperature वाला point है जहां troposphere और stratosphere मिलते हैं यहां कोई ultra wallet light नहीं होती इससे उपर वाली ozone द्वारा पहले ही absorb कर लिया जाता है तो यह है हमारी ozone layer यदि ozone को solids की तरह एक साथ दबा दिया जाए तो यह केवल एक cardboard की sheet की जितनी मोटी होगी लिकिन यह वास्तव में एक 20 से 30 km तक फैली हुई gas है हमारे atmosphere में oxygen के आने से पहले UV प्रिथवी की सतह तक पहुँच सकती थी और उसने किसी भी प्रकार के जीवन को पनपने नहीं दिया ozone troposphere में भी मौजूद होती है जो कि मुख्य रूप से यातायात से होने वाले production पर sunlight के action द्वारा बनती है यह photochemical smoke बनाने में साहयक होती है जो कि एक polytent है Part 2 में हम ozone layer के famous hole के बारे में जानेंगे